हाय दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आ, मेरा अकाउंट हैक हुआ है और वो सब चीज़ें आप ना करें जिससे आपका अकाउंट हैक हो सकता है। तो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ किस तरह से मेरा अकाउंट हैक हुआ है। तो सबसे पहले आ, मैं आपको बता दूँ, जो मेरा किलारेक्स हार्दिक करके एक आईडी था उस पर मैं कॉन्कर किया हुआ था। तो उस आईडी को पहले तो मतलब मैं खेल रहा था, तो वो आईडी सेवन डेज़ के लिए बैन हो गया, ठीक है। मैंने कोई भी हैक यूज नहीं किया था उस आईडी पे। हो सकता है मैं किसी हैकर के साथ खेला होगा, पता नहीं, मुझे इतना आइडिया नहीं है, तो इसीलिए शायद उस पर बैन पड़ा है। और अभी एंटी चीट भी हाई है, तो इस तरह से तो बैन हो चुका है, ठीक है। वो भी सेवन डेज़ के लिए। वो बीस तारीख को मेरा ओपन हो जाता है आईडी। तो क्या हुआ कल मेरे साथ, मैं ना इंस्टा स्टोरी देख रहा था ऐसे ही, तो बैटल ग्राउंड मोबाइल स्टोरी, जो बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया का जो ऑफिशियल इंस्टाग्राम पेज है ना, वहाँ पे मैंने पहले उसका स्टोरी देखा। फिर नेक्स्ट स्टोरी आया किसी हैकर का, उसने ऐड चला रखी थी, तो उस पर कुछ भी लिखा था ऐसे ही करके, अपग्रेड गन मिल रही थी एम फोर सिक्सटीन करके, और मटेरियल भी था उसमें, और एक कार थी, और शायद फ्रेम भी था, कॉन्करर फ्रेम, ठीक है। ये सब कलेक्ट करने को बोल रहे थे वो लोग। तो मैं क्या किया, उनके वेबसाइट पे गया, मुझे लगा ये बैटल ग्राउंड मोबाइल इंडिया का ही स्टोरी है, ठीक है, तो कोई ये फेक वेक नहीं होगा। पहले तो मैं बैटल ग्राउंड मोबाइल का स्टोरी देखा तो मुझे ऐसा फील हुआ तो ये उसी का होगा, ठीक है। मैं इतना ध्यान नहीं दिया कि ये फेक है। तो क्या हुआ, फिर मैं उस वेबसाइट पे गया, ओके। तो उस वेबसाइट को मैंने गूगल क्रोम में ओपन किया, तो वहाँ पे बोल रहे थे कि आप ये सब कलेक्ट कर सकते हो, यहाँ पे आपको फेसबुक आईडी या फिर ट्विटर आईडी डालना होगा, ठीक है। मैंने वहाँ पे अपना पहले तो फेक आईडी डाला ट्विटर का, ठीक है। तो जो मेरा नया आ, मतलब पबजी आईडी था उस पर वो सब मैंने डाला। मैंने सोचा कि इसका लेवल कम है तो इस पर कुछ भी नहीं मिलेगा। उस पर आई थिंक लेवल था थर्टीन, पता नहीं कुछ भी था, अब इतना आइडिया नहीं मुझे, तो जो भी है। उसके बाद मैं क्या किया, मैंने वो सब डाल दिया। मुझे लगा इस पर तो कुछ मिलने वाला नहीं। फिर क्या हुआ, मैंने सोचा कि मेरा सिक्सटी नाइन लेवल वाला जो आईडी है ना, किलारेक्स हार्दिक, मैं उसको डाल के देख सक देखता हूँ, क्या मालूम उस पर मिल जाए। अब मुझे ये नहीं पता मेरा आईडी बैन है तो ऐसे तो नहीं मिलेगा ना। मैंने सोचा ये डाल के देखते हैं, सेवन डेज़ के बाद कुछ ना कुछ मिल ही जाएगा। तो मैंने आईडी अपना जो यूज़र नेम था ना, I am Hardik Yadav करके, वो डाला। फिर मैंने अपना पासवर्ड डाला।
तो क्या हुआ, पासवर्ड सब डाल के मैंने सही से पासवर्ड फिल करा। उसके बाद आया नेक्स्ट पॉपअप, मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ, आप देख सकते हो। तो वहाँ पे मैंने अपना करेक्टर आईडी डाला, ओके। उसके बाद मोबाइल नंबर डाल दिया मैं, और उसके बाद अपना लेवल सेलेक्ट किया और मैंने सबमिट कर दिया। तो वहाँ पे ऐसे करके कुछ लिखा आया, मैं आपको स्क्रीनशॉट शेयर करता हूँ। Create account successfully twenty four hours reward collect. तो मुझे लगा कुछ ना कुछ मिलने वाला होगा। फिर मैं अपना जो मेरा नया ईमेल आईडी था उससे मैंने पबजी ओपन किया था, मतलब ट्विटर आईडी था, तो मैं उससे खेलने लगा। फिर मेरे को नोटिफिकेशन आती है, जो मेरा मेन ट्विटर अकाउंट था, आ, मतलब मेरे को ईमेल आया था कि आपका पहले तो पासवर्ड चेंज किया मेरा, ठीक है। उसके बाद आया कि आपका ईमेल आईडी चेंज हो चुका है। मैं शौक हो गया, मैंने बोला मेरा शायद अकाउंट में कुछ प्रॉब्लम हुआ होगा। फिर मैं ट्विटर ओपन किया, ठीक है। ट्विटर में जैसे मैं ओपन किया और मैं वहाँ से बाहर आ गया, मतलब लॉग आउट होगा अपने आप ही। तो मैं थोड़ा प्रॉब्लम में आ गया, मतलब सैड सा हो गया। अब मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था मैं क्या करूँ। तो आप समझ ही सकते हो कैसी फीलिंग आ रही होगी। दो साल की मेहनत थी, मैं दो साल से उस आईडी को यूज़ कर रहा था, एक दो साल हो गया। वो मेरी ग्लोबल आईडी थी, पबजी मोबाइल में यूज़ करता था पहले, फिर मैं बीजीएमआई में उसको ट्रांसफ़र किया था, ठीक है। उसमें पैसे भी लगाए थे मैंने, कार्लो वगैरह ख़रीदा था और कई सीज़न का रॉयल पास भी लिया है, तो ख़र्चा हुआ था उसका। उसका टेंशन नहीं है, टेंशन इस बात की है मतलब मैंने उसमें बहुत सारी मेहनत की हुई थी। पैसे तो इधर उधर से आ ही जाते हैं, मतलब उसका टेंशन नहीं है। मेन चीज़ है मेहनत, ठीक है। आप समझ ही रहोगे, अपनी जो पर्सनल चीज़ होती है उसमें मेहनत करो, वो चीज़ चली जाए तो कैसी फीलिंग आती है, ठीक है। तो उसके बाद आ, मैं थोड़ा सैड हो गया। फिर मैं मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा था। फिर मैंने गूगल वगैरह किया, मैंने फिर ट्विटर को कांटेक्ट किया। फिर मैंने ऐसे ऐसे उनको बताया मेरा अकाउंट हैक हो चुका है, वो सब मैंने आपको स्क्रीनशॉट शेयर करता हूँ। इस तरह से मैंने अपना यूज़र नेम डाला और अपना ईमेल आईडी। उस हैकर ने मेरा user name, email ID, mobile number सब कुछ निकाल दिया था, ठीक है, पासवर्ड। तो फिर मैंने ये सब डाला। उसके बाद ईमेल आया मुझे कि ऐसे करके you have a sorry, मतलब जो भी है। तो वहाँ पे बोल रहे थे कि अपना यूज़र नेम डालो और ईमेल आईडी और लास्ट लॉगिन कब हुआ था, ठीक है। और उसके नीचे था आ, शायद मोबाइल नंबर। तो मैंने ये चारों चीज़ें, मतलब चारों चीज़ों को फॉलो करके, मतलब जो भी था मैं सब कुछ भेज दिया, उनको रिप्लाई कर दिया, ठीक है। तो अभी तक कोई मेल नहीं आया है। अगर कुछ भी मेल आता है, ठीक है, तो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में या फिर बता दूंगा स्टोरी पे मतलब लगा के।
ठीक है, स्क्रीनशॉट शेयर कर दूंगा आपको। अगर ट्विटर अकाउंट मेरा वापस आता है, रिकवर होता है मतलब, तो सही है, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, अब क्या ही कर सकते हैं उसमें। थोड़ा सैड फील हो रहा है बट मतलब उससे कुछ होगा तो नहीं। अब अब वेट ही कर सकते हैं। ट्विटर वाले जब भी मेल करें तो उस जो भी मैसेज करेंगे मैं उसका ही वेट कर रहा हूँ, ठीक है। जैसी कोई रिप्लाई आता है तो देखते हैं, शायद मैं भी अकाउंट रिकवर हो जाए। I hope, मुझे लगता है अकाउंट रिकवर हो सकता है। मुझे बस बहुत बुरा लग रहा है, बस इस बात का बुरा लग रहा है, मैंने साला इतना मेहनत किया उस आईडी पे, मतलब मेरी पर्सनल चीज़ थी एक तरह से, वो सब चला गया, ऐसे मतलब फील हो रहा है। तो भाई लोग आज मैं बस इतना ही कहना चाहूँगा कि आप ये गलती मत करना, कोई भी थर्ड पार्टी जैसे वेबसाइट रहती हैं तो वहाँ पे मत जाना। आपको बोलेंगे कि रीनेम कार्ड मिलेगा, आपको अपग्रेड गन मिल सकती है, आपको यूसी मिल सकती है, तो इन सब चीज़ों पे बिलीव मत करना। अभी एक रिडीम कोड का भी चल रहा है, ठीक है, तो वो सब चीज़ें मत करना, जैसे मेरे साथ हुआ है, भगवान ना करे आपके साथ हो। तो बस आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ जो भी मेरा प्रॉब्लम है ठीक हो जाए। तो मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में, तब तक के लिए bye, thank you so much.